तीन एक दो तीन चार पाँच
तीन चार पाँच छ सात आठ बारह।
अरे ईशान, तुम लोग क्या कर रहे हो? हमने तुमको पढ़ने के लिए कुछ काम दिया था और तो हमारा ध्यान थोड़ा सा अलग हुआ तो तुमने खेलना शुरू कर दिया।
भैया कंकड़ को बंटवारा कर रहे थे आधा आधा करके हम लोग बांट रहे थे।
के बा ले ले लेंगे।
तुम लोग बंटवारा कर रहे थे, हमने तुमको काम दिया था करने को और तुम लोग पत्थर से खेलने लगे हो।
जी भैया।
चलो फिर अब तुम खेल खेल ही रहे हो तो हम भी तुम्हारे साथ खेलें।
जी भैया।
तो सबसे पहले तुमने बोला कि आधा आधा कर रहे थे तो तुमने इन कंकड़ों को गिना, कितने कंकड़ हैं?
जी भैया। जी भैया गिन रहे थे थोड़ा सा बचा था।
अच्छा थोड़ा बच्चा था, तुमने गिना नहीं।
सिक्स बच्चे छह बच्चे थे।
अच्छा छह तक गिन पाए थे तुम।
ये जी भैया।
ठीक, चलो बढ़िया। अब हम तुमको इन कंकड़ों से एक खेल दिखा रहे हैं और उस खेल को हम देखेंगे और उससे हम लोग कुछ सीखेंगे।
जी भैया।
जी भैया।
जी भैया।
ठीक है?
जी।
तो सबसे पहले मैंने कहा कि ये एक कंकड़, ये दो कंकड़ और ये तीन कंकड़ मैंने लिए।
जी भैया। जी भैया।
जी
इन तीन कंकड़ों को मैंने एक बार लिया है।
जी भैया।
कितनी बार लिया है?
एक बार।
एक बार।
एक बार। ठीक?
जी भैया।
तो तीन कंकड़ों को जब मैंने एक बार लिया है तो कुल कितने हुए बेटा ये? तीन हुए?
तीन। जी भैया।
जी भैया तीन।
कितने हुए? तीन हुए ना? यानी कि हमने कहा कि अगर हम तीन कंकड़ों को एक से गुणा करते हैं तो कितना मिलेगा हमको?
जी भैया। तीन।
तीन मिलेगा।
जी भैया।
सही बात?
जी भैया।
जी भैया।
अभी हम तुमको लिख के भी बताएँगे ये बात।
जी भैया।
अभी समझो इस चीज़ को। अब मान लो मैंने तीन कंकड़ ये लिए हैं, तीन और ले लिए मैंने, ठीक है ना?
जी भैया।
ये तीन कंकड़ और, ये तीन कंकड़ तीन कंकड़ मैंने दो बार लिए हैं।
जी भैया। जी भैया।
तो यानी कि मैंने कहा तीन को दो बार लिखूँगा तो तीन गुणा दो,
दो।
जी।
कितना उत्तर होगा हमारे पास?
छः।
छह।
छः
तीन को दो से गुणा करने पर उत्तर प्राप्त होता है छह।
छः।
छः
ठीक, सही बात?
जी भैया।
तो हमने कहा कि हमको इस बार जो पत्थरों की संख्या, कंकड़ों की संख्या मिली है वो छह मिली है। सही बात?
जी भैया।
भैया।
जी भैया।
बढ़िया। तो तुमको याद है हमने पहली बार कितने कंकड़ लिए थे?
तीन।
हम्म
तीन कंकड़। एक बार में तीन कंकड़ लिए थे।
जी भैया।
और अब की बार कितने कंकड़ लिए हमने?
तीन।
तीन।
तीन, यानी कि तीन तीन कंकड़ दो बार लिए।
दो वाली
भैया
ठीक है,
जी भैया।
भैया।
चलो बढ़िया। अब हम एक काम और कर रहे हैं, ये हमने तीन कंकड़ और लिए।
जी भैया। जी भैया।
अब जरा हमको ईशान बताओ, ये कंकड़ कितनी बार लिए हैं तीन तीन हमने?
जरा देखो कितनी बार? एक बार, दो बार और तीन
तीन।
तीन बार।
बार। तीन बार लिए ना?
जी भैया।
यानी कि तीन कंकड़ तीन बार।
तीन बार। जी भैया।
ठीक है?
जी भैया।
भैया।
तो तीन गुणा तीन कितने कंकड़ हो गए?
जी भैया। नौ।
नौ।
नौ कंकड़ हो गए।
जी भैया।
सही बात है?
जी भैया।
चलो, अब ये कितने कंकड़ लिए जरा गिन के हमको बता दो तुम यार।
तीन।
तीन।
तीन कंकड़ लिए ना?
जी भैया।
तो तीन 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 कितनी बार लिए?
चार बार।
चार बार।
चार बार। तो तीन गुणा चार कितना हो गया?
चार।
बारह।
बारह।
बारह। सही बात?
जी भैया।
यानी कि यहाँ पर हमने चौथी बार में तीन तीन कंकड़ चार बार लिए तो हमारे पास तीन को चार से गुणा करने पर प्राप्त होता है
जी भैया। बारह।
बारह।
बारह। तो अब जो हमारे पास ये संख्याएँ जो पहली बार, दूसरी बार और तीसरी बार हमें प्राप्त हुई है, इन्हें हम कुछ कहते हैं,
जी भैया। जी भैया। जी भैया।
इनका कुछ नाम होता है।
जी भैया। जी भैया।
जी भैया।
ठीक? चलो हम तुमको समझाते हैं, लिख के समझाते हैं।
जी भैया। जी भैया।
ठीक? पहली बार में तीन कंकड़ों को एक बार लिया हमने।
जी भैया।
भैया।
ठीक बात?
जी भैया।
तो उत्तर कितना मिला हमको?
तीन।
तीन।
तीन। ठीक है?
जी भैया।
अगली बार तीन कंकड़ों को कितनी बार लिया था हमने?
दो।
दो।
दो बार। तो उत्तर कितना मिला था हमको?
जी भैया। छ
छः।
छह। सही बात ईशान, यही था ना?
जी भैया।
अब की बार हमने फिर तीसरी बार में तीन कंकड़ों को कितनी बार लिया था?
तीन।
तीन बार।
तीन बार। यानी कि हमारे पास उत्तर आता है
नौ।
नौ।
नौ। ठीक?
जी भैया।
जी
फिर हमने तीन कंकड़ों को चार बार लिया।
जी भैया।
तो उत्तर कितना मिला हमको बोलिए?
बारह।
बारह।
बारह। ठीक है?
जी भैया।
जी भैया।
तो हमने तुमको अभी समझाया था कि ये जो उत्तर हमको प्राप्त हो रहे हैं, इन संख्याओं को हम कुछ कहते हैं।
जी भैया। जी भैया।
ठीक है?
जी भैया।
क्या कहेंगे इनको? क्योंकि गुणा करने पर प्राप्त हो रही संख्या है,
जी भैया।
जी भैया।
इसलिए एक साधारण सा नाम इनको दिया गया है गुणज।
गुलज।
क्या नाम दिया गया है?
गुलज।
गुणज। बिल्कुल सही बात। तो यही बात हम तुमको सिखाने जा रहे हैं आज। इसे हम अपवर्त्य भी कहते हैं।
अपवर्त भी कहते हैं।
गुणज को अपवर्त्य भी कहा जाता है।
अपवर्त भी कहते हैं। जी भैया।
तो इन कंकड़ों के खेल से मैं आपको यही आज सिखाने जा रहा हूं कि अपवर्त्य किसे कहते हैं या गुणज किसे कहते हैं।
जी भैया। जी भैया।
जी भैया।
ठीक है?
जी भैया।
इसके बाद मैं आपको समझाऊंगा गुणनखंड।
जी भैया।
ठीक है, समझ में आ गई बात? नहीं आ गई?
जी भैया।
जी भैया।
चलो, अब हमने आपको बताया कि जब यहां पर संख्या तीन, छह, नौ और बारह ये लिखी है हमने,
जी भैया। बारह। जी भैया।
भैया।
तो ये तीन, छह, नौ और बारह क्या है? तीन के गुणज हैं।
गुणज है।
क्या है?
गुणज।
तीन के गुणज।
गुणज।
बात समझ में आई?
जी भैया।
जब हम संख्या को एक पूर्ण संख्या से गुणा करते हैं, पूर्ण संख्या मतलब एक, दो, तीन, चार, अगली पूर्ण संख्या क्या होगी?
जी भैया। एक, तीन, चार, पाँच।
पांच। यानी कि हम जब तीन संख्या को एक, दो, तीन, चार, पांच और अन्य संख्याओं से गुणा करते हैं तो हमें उत्तर जो मिलता है वो क्या कहा जाता है?
जी भैया।
उसे क्या बोलते हैं?
गुणज।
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 संख्या का गुणज या अपवर्त्य, संख्या का अपवर्त्य भी कहते हैं।
गुणज। अपर अपर जी भैया।
बात समझ में आई? तो देखो, हमने तुमको अभी तुमने पत्थरों से खेल खेला, तो हमने तुमको इन कंकड़ों से ही क्या बताया कि हम लोग आज यहाँ पर अपवर्त्य या गुणज सीख रहे हैं।
जी भैया। जी भैया। गुणज
ठीक है, चलो हम तुमको और उदाहरण देते हैं, अब तुम हमको बताना।
जी भैया।
ठीक, अब मान लो मैं एक बार नहीं लेकर के दो बार लेता हूं इन कंकड़ों को, तो कितने से गुणा करना पड़ेगा?
जी भैया। जी भैया। सर भैया दो से।
दो से, दो से गुणा करना पड़ेगा।
दो से
जी भैया।
तो हमने जब दो से गुणा किया तो हमारे पास उत्तर प्राप्त हुआ आठ।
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 सही बात?
जी भैया।
भैया।
अब मान लो हमने कहा कि हम चार को तीन से गुणा करते हैं तो उत्तर प्राप्त होता है
बारह।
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 बारह। ठीक,
जी भैया।
भैया।
तो ईशान ये बताओ इस आठ को क्या कहेंगे?
गुणज।
किसका गुणज?
चार का
चार का गुणज।
चार का।
गुणज।
बिल्कुल सही बात।
जी भैया।
या इस आठ को चार का अपवर्त्य भी कहा जाएगा।
जी भैया।
गुणज और अपवर्त्य एक ही चीज होती है, ठीक है ना।
जी भैया।
भैया।
अब मान लो हमने कहा चार को हम चार से गुणा करते हैं तो उत्तर आता है हमारे पास
सोलह।
सोलह।
सोलह। ठीक बात।
जी भैया।
अब यहां पर हमने कहा कि आठ, बारह और सोलह, ये तीन संख्याएं हमने लिखी हैं यहां पर।
सोलह। जी भैया।
जी
तो ये आठ, बारह, सोलह चार के क्या कहलाएंगे?
गुणज।
भैया।
गुणज या अपवर्त्य कहलाएंगे।
अपर। जी भैया।
भैया।
तो तुमको समझ में आया कि अपवर्त्य किसे कहते हैं, गुणज किसे कहते हैं, समझ में आया?
जी भैया। जी भैया।
अब मैं एक बात आपको बता रहा हूं, देखना जरा इस बात को और मुझे बताना कि तुमको समझ में आया या नहीं आया।
जी भैया। जी भैया।
ठीक, देखो पांच गुणा अगर हम पांच करते हैं तो उत्तर कितना आता है?
पच्चीस।
पच्चीस।
पच्चीस। सही बात।
जी भैया।
भैया।
अगर मैं पांच को सात से गुणा करता हूं तो उत्तर आता है
पैंतीस।
पैंतीस।
पैंतीस। सही बात।
जी भैया।
जी भैया।
अब मुझे ये बताओ कि क्या पच्चीस और पैंतीस पांच के गुणज हैं?
जी भैया।
जी भैया।
है ना?
जी भैया।
गुणज है ना?
जी भैया।
जी भैया।
बिल्कुल सही बात। अब इनको गुणज है कैसे समझ में आता है?
जी भैया।
वो ऐसे समझ में आता है कि जब हम 25 को ठीक है?
जी भैया।
जब हम 25 को 5 से बांटेंगे, अर्थात भाग देंगे, भाग करेंगे, तो हमारे पास जो शेष बचना चाहिए वो शून्य होना चाहिए।
जी भैया। जी भैया। जी भैया। जी भैया। जी भैया।
कितना होना चाहिए?
शून्य।
यस। तो हमने आपसे कहा कि हमें 25 जो है 5 से पूरा पूरा बट जाए।
जी भैया।
25 क्या हो जाए? 5 से पूरा पूरा बट जाए।
पूरा जी
तो इसलिए कहेंगे कि 25 जो है 5 का गुणज है या अपवर्त्य है।
है। है।
इसी प्रकार से जरा मुझे बताओ कि यदि मैं 35 को 5 से बांटना चाहूं, भाग करना चाहूं, तो ये पूरा बट जाएगा?
जी भैया। जी भैया। जी भैया।
बढ़ जाएगा?
जी भैया।
क्योंकि हमने कहा कि 5 के पहाड़े में 35 आता है, यानी कि शेष क्या मिलेगा?
आता है।
शून्य मिलेगा।
जी भैया।
मिलेगा ना?
जी भैया।
तो इसका मतलब है कि 35 भी क्या होगा? 5 से पूरा पूरा कट जाएगा।
जाएगा।
ये बात समझ में आ गई?
जी भैया।
तो इस प्रकार से हमने देखा कि जो आपके पास गुणज या अपवर्त्य होते हैं वो पूरी की पूरी बट जाती है।
जी भैया।
ठीक है, ये बात समझ में आया?
जी जी भैया।
अब देखो यहाँ पर हमने पांच संख्या को एक पूर्ण संख्या पांच से गुणा किया है, तो उत्तर मिला है 25।
जी भैया। जी भैया।
यानी कि गुणज या अपवर्त्य हमें प्राप्त होता है जब हम संख्या को एक पूर्ण संख्या से गुणा करते हैं।
जी भैया।
समझ में आया?
जी भैया।
तो गुणज के बारे में आपने समझा। वे संख्याएं जो किसी संख्या से पूरी पूरी बट जाए उस संख्या की अपवर्त्य कहलाती है। हमने देखा। इसी प्रकार से हम कह सकते हैं कि संख्या का अपवर्त्य, संख्या का अपवर्त्य उस संख्या को किसी भी पूर्ण संख्या से गुणा करने पर मिलता है। अब गुणनखंड के विषय में हम आपको अगली बार बताएंगे।